नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। Nta ugc net विषय हिंदी की तैयारियों के अंतर्गत हमारी जो मॉक टेस्ट की सीरीज चली है उसके अंतर्गत आज मॉक टेस्ट नंबर पाँच है। इससे पहले हमने चार अपने मॉक टेस्ट कर लिए हैं। अगर आपने अभी तक वो वाली वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उन्हें भी चेक कर सकते हैं। mcq नाम से हमारी प्लेलिस्ट बनी है। तो आज की जो हमारी ये मॉक टेस्ट की श्रृंखला है दोस्तों, इसमें हमने कालक्रम अनुसार जो प्रश्न पूछे गए हैं 2017 से 2019 तक, उनमें से हमने जो प्रमुख हैं उनको आपके बीच में रखा है। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि रचनाकाल के अनुसार कवियों का सही अनुक्रम पूछा गया है। तो देखिए, रचनाकाल के लिए कुछ एक छात्र या कुछ एक स्टूडेंट क्या करते हैं कि वो सभी या तो रचनाकार या रच, रचनाओं को पढ़ना शुरू कर देते हैं। तो हमने क्या करना है कि हमने स्मार्ट स्टडी करनी है। हार्डवर्क का भी अपना टाइम है, लेकिन जहाँ पर हमें स्मार्ट वर्क की ज़रूरत होती है वहाँ पर हमें स्मार्ट वर्क ही करना पड़ेगा। देखिए, बहुत सारे हिंदी में कवि हैं, बहुत सारे उन्होंने रचनाएं लिखी हैं, तो ऐसे में हमारा ये पॉसिबल ही नहीं है कि हम सबको याद कर सकें। तो जो जो महत्वपूर्ण है उनको ही पूछा जाता है और उनको ही हमने क्या है याद करना है। मतलब अपना टाइम वेस्ट नहीं करना है कहीं ऐसे राइटर्स को पढ़ के, ऐसी रचना को पढ़ के जो कभी पूछी ही नहीं जाती है। तो आपने देखना है कि किस तरीके से पूछा जा रहा है। आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को उठा लीजिए या जितने भी अभी तक हुए हैं नेट के एग्जाम है ना, उनमें आपने देखना कि कौन कौन से कैसे कैसे पूछे गए हैं। तो जो जो चीज़ें हैं जो मुझे सही मतलब एक लगा कि उनको पूछा जा रहा है, तो वैसे वैसे प्रश्न मैंने आपके बीच में उठाए हैं। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर पूछा गया है जो आदिकालीन हमारे कवि हैं उनको ही पूछा गया है, है ना। जो प्रमुख है देखिए सरप्पा, पुष्पदंत, अधमाण और लुईपा। तो इनको हमने क्या है क्रम वाइज रखना है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर क्या होना चाहिए, तो सरप्पा का समय क्या था, तो सरप्पा थे सात सौ उनहत्तर में और उसके बाद लुईपा आए सात सौ तिहत्तर, जबकि पुष्पदंत इनका समय कब है, देखिए इनका है दसवीं शताब्दी जो नौ सौ बहत्तर ईस्वी के आसपास ये थे। और अधमाण जिनका दूसरा नाम क्या है अब्दुल रहमान, ठीक है, संदेश रासक जिनकी रचना है देखिए, तो इनका समय कब है तेरहवीं शताब्दी के आसपास, ठीक है। तो इसके अनुसार हम कह सकते हैं कि इसका जो उत्तर है वो क्या होगा, विकल्प नंबर चार होगा। क्लियर है। आगे देख लीजिए अगला प्रश्न जो है दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया था। इसमें नेक्स्ट है कि रचनाकाल की दृष्टि से निम्नलिखित कवियों का सही अनुक्रम। तो देखिए पहले था आदिकालीन, अब आ गए एकदम से रीतिकाल में ये, ठीक है। देखिए केशवदास, बिहारी, भूषण या फिर सेनापति, या फिर दूसरा विकल्प है सेनापति, केशवदास, बिहारी, भूषण, उसके बाद भूषण, केशवदास, सेनापति, बिहारी, है ना। लास्ट में देखिए केशवदास, सेनापति, भूषण और बिहारी। तो देखिए ये प्रश्न थोड़ा सा एक तरीके से गड़बड़ पैदा करने वाला प्रश्न है। देखिए जो केशवदास हैं वो पंद्रह सौ पचपन में हुए हैं, जबकि बिहारी का जो जन्म हुआ है वो पंद्रह सौ पचानवे में हुआ है। यहाँ पर इन्होंने उसके बाद भूषण दे दिया, तो भूषण का जो रचना या भूषण का जो जन्म काल है देखिए वो कब है, वो है सोलह सौ तेरह। और उसके बाद आते हैं आपके सेनापति, जबकि सेनापति ये है पंद्रह सौ नवासी, है ना। तो यहाँ पर पूछा किसके अनुसार गया है, रचना काल के अनुसार पूछा गया है, तो इसलिए इसका जो विकल्प नंबर एक है वो क्या है, सही उत्तर होगा, केशव, बिहारी, भूषण और सेनापति। क्लियर है। अगला हम प्रश्न देख लेते हैं कि अगला प्रश्न क्या है कि प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से निम्नलिखित काव्य कृतियों का सही अनुक्रम क्या है। तो देखिए यहाँ पर पूछा गया है प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से, तो अब जो हमारी काव्य कृतियाँ हैं ये क्या है, आधुनिक कालीन हैं, ठीक है। तो वहाँ से अब पूछा गया, देखिए तीसरा प्रश्न डायरेक्टली यहाँ से क्या पूछी गई हैं, कविताएं पूछी गई हैं। तो देखिए सबसे पहले स्वप्न है, साकेत है, पल्लव है या फिर आंसू है। तो देखिए सबसे पहले इसमें कौन आएगा, विकल्प नंबर तीन देखिए आंसू। तो आंसू कब लिखा गया था, 1925 में, जयशंकर प्रसाद का काव्य संग्रह है ना, ये काव्यकृति है। उसके बाद पल्लव, तो पल्लव किसका है, सुमित्रा नंदन पंत जी का। तो ये कब लिखा उन्होंने, 1928 में, जबकि स्वप्न जो है रामनरेश त्रिपाठी की रचना है, ये इन्होंने लिखी उन्नीस सौ उनतीस में। और जो साकेत है देखिए ये मैथिली शरण गुप्त का है, ठीक है। तो ये कब लिखा उन्होंने, ये लिखा 1931 में। क्लियर है। तो विकल्प नंबर तीन इसका क्या होगा, सही होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से निम्नलिखित काव्यकृतियों का सही अनुक्रम पूछा गया है। तो देखिए यहाँ भी काव्यकृतियां पूछी गई हैं, ठीक है। तो इसमें देखिए विष्णुप्रिया है, कुकुरमुत्ता, चांद का मुंह टेढ़ा है या फिर आंगन के पार द्वार। तो देखिए अलग अलग कवियों की अलग अलग काव्यकृतियाँ पूछी गई हैं, ठीक है। तो इसमें जो सही उत्तर होगा देखिए कुकुरमुत्ता कब लिखा गया है, 1942 में, जो बी विकल्प है देखिए इसका। उसके बाद विष्णुप्रिया, तो विष्णुप्रिया उन्नीस सौ सत्तावन में। और उसके बाद देखिए आंगन के पार द्वार, तो आंगन के पार द्वार कब लिखा है, उन्नीस सौ इकसठ में, जबकि चांद का मुंह टेढ़ा है ये कब लिखा है, उन्नीस सौ चौंसठ में। तो इसके अनुसार हम कह सकते हैं कि विकल्प नंबर दो इसका क्या है, बिल्कुल सही है। कुकुरमुत्ता किसकी है, निराला की है। विष्णुप्रिया मैथिली शरण गुप्त की, आंगन के पार द्वार अज्ञेय की रचना है, जबकि चांद का मुंह टेढ़ा किसकी है, गजानन माधव मुक्तिबोध की है। क्लियर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या है, प्रकाशन काल की दृष्टि से भीष्म साहनी के नाटकों का सही अनुक्रम क्या है। तो देखिए भीष्म साहनी के नाटकों को बहुत बार पूछा जाता है और ये बहुत महत्वपूर्ण है भीष्म साहनी की रचनाएं, चाहे इनके उपन्यास हों चाहे इनके नाटक हों। तो उपन्यास और नाटक इनके अक्सर पूछे जाते हैं, तो इनका याद रखना बहुत ज़रूरी है, है ना। या फिर इनके उपन्यासों के पात्र, जो तमस बहुत महत्वपूर्ण इनका उपन्यास है, देखिए हमारे पाठ्यक्रम में भी शामिल है, ठीक है। तो इसमें देखिए हानुश, माधवी, रंग दे बसंती चोला और आलमगीर। तो यहाँ से बहुत सिंपल था ये कि हानुश क्या है, इनका पहला नाटक था, ठीक है। तो इसलिए विकल्प नंबर ए ही इसका सही होना था, विकल्प नंबर एक, ठीक है। तो कब लिखा है हानुश? ये लिखा है 1977 में, जबकि माधवी उन्नीस सौ उन्नीस सौ पचासी में। रंग दे बसंती चोला है ना, जो जलियांवाला बाग हत्याकांड पर हुआ था, ये कब लिखा इन्होंने? ये लिखा उन्नीस सौ अंठानवे में, जबकि आलमगीर ये लिखा उन्नीस सौ निन्यानवे में। क्लियर है? तो ये इनके प्रकाशन वर्ष मैंने आपको बता दिए कि कब कब ये लिखे गए हैं, ठीक है। अगला आता है कि प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित उपन्यासों का सही अनुक्रम। अब देखिए, अब उपन्यास से भी प्रश्न पूछा गया है, तो इसमें परीक्षा गुरु, गोदान, शेखर एक जीवनी और तमस। तो देखिए जो जो महत्वपूर्ण हैं ये सारे के सारे हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है, सिवाय परीक्षा गुरु को छोड़ के, है ना। तो इनकी हमने पीछे अपनी वीडियोस बनाई भी हैं कि इनका आधार क्या है और कब इनका प्रकाशन वर्ष है, कौन इनके पात्र हैं, तो आप वो वाली वीडियोस भी हमारी देख सकते हैं। इकाई छः के नाम से हमारी जो हिंदी उपन्यास के नाम से प्लेलिस्ट बनी है, ठीक है। तो देखिए परीक्षा गुरु अठारह सौ बयासी में लाला श्रीनिवास दास का है, ठीक है। उसके बाद गोदान प्रेमचंद की रचना है, 1936 में लिखा गया है। और फिर उसके बाद शेखर एक जीवनी, ये 1941 में लिखा किसने? अज्ञेय ने। तमस भीष्म साहनी का है 1973 में। तो ये हो गया हमारा ये वाला प्रश्न। अगला प्रश्न देख लेते हैं कि प्रकाशन काल के अनुसार निम्नलिखित कहानियों का सही अनुक्रम। अब देखिए हर एक विधा को टच किया है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक विधा से ही पूछे जा रहे हैं, अलग अलग विधाओं से, अलग अलग कालों से, चाहे आदिकाल हो, चाहे भक्ति काल हो, चाहे आपका रीतिकाल हो, वहाँ से प्रश्न पूछे गए हैं। मतलब आपने हर एक चैप्टर से, या चैप्टर ये बोले तो हर एक इकाई से आपने क्या करना है, जो जो भी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उनको याद करना है, ठीक है। देखिए कहानियों से पूछा गया अब, परिंदे, ईदगाह, आकाशदीप और उसने कहा था। तो देखिए इसमें सही विकल्प क्या होगा, विकल्प नंबर दो देखिए क्या है, उसने कहा था, चंद्रधर शर्मा गुलेरी की रचना है, ठीक है। पूर्व दीप्ति, दीप्ति शैली में लिखी गई कहानी है और 1915 में लिखा गया है इसको, ठीक है ना। तो सबसे पहले आएगा उसने कहा था, उसके बाद आकाशदीप जो किसकी है, जयशंकर प्रसाद की है और हमारे पाठ्यक्रम में भी ये वाली कहानी शामिल है, ठीक है ना। तो जो उसने कहा था कब लिखी गई थी, 1915 में, जबकि आकाशदीप कब है, 1928 में, ठीक है ना। उसके बाद आते हैं ईदगाह। तो ईदगाह देखिए बहुत महत्वपूर्ण है, ये भी हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है। ये कब लिखी गई थी, ये लिखी गई थी 1933 में, जबकि उसके बाद लास्ट जो आती थी कि परिंदे, तो निर्मल वर्मा का, ये है 1960 में, और यहीं से माना जाता है कि नई कहानी का है क्या है, आरंभ हुआ है, ठीक है। तो ये हो गया कहानियों से वाला प्रश्न।
अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित निबंध संग्रहों का सही अनुक्रम। देखिए निबंध से भी प्रश्न पूछा गया, मतलब जैसे मैं पहले कह रहा था कि हर एक विधा से कहानी, निबंध, आत्म, आत्मकथा, जीवनी, कोई भी विधा ऐसी नहीं होगी जहां से प्रश्न ना पूछा गया हो। तो सबसे पहली चीज़ देखिए कि क्या है इसमें। विकल्प नंबर एक, शिरीष की याद आई, अर्धनारीश्वर, अशोक के फूल, श्रृंखला की कड़ियाँ। तो इनको हमने क्या करना है, क्रमानुसार रखना है। तो देखिए इसमें क्या होगा, सबसे पहले श्रृंखला की कड़ियाँ, विकल्प नंबर तीन देखिए। तो श्रृंखला की कड़ियाँ कब लिखा गया था, 1942 में महादेवी वर्मा के द्वारा, ठीक है। अशोक के फूल हजारी प्रसाद द्विवेदी का है, ये कब लिखा था इन्होंने, 1948 है, ठीक है ना। 1942 में श्रृंखला की कड़ियाँ और अशोक के फूल 1948। जबकि जो अर्धनारीश्वर है, ये दिनकर की निबंध संग्रह का नाम है अर्धनारीश्वर, ये लिखा इन्होंने उन्नीस सौ बावन में, जबकि शिरीष की याद आई, ठीक है, तो इसका जो रचना काल है देखिए 1955 में, ठीक है। तो ये विकल्प नंबर तीन इसका क्या होगा, बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित आचार्यों का सही कालक्रम चुनिए। तो देखिए जो काव्यशास्त्र के आचार्य हैं, जो भारतीय काव्यशास्त्र के हैं, अब उनको पूछा गया है, है ना। तो इसमें देखिए सबसे पहले रुय्यक, फिर कुंतक, फिर आनंदवर्धन और दंडी। तो इनको हमने सही क्रम से रखना है। तो देखिए ये भी बहुत सिंपल सा था कि दंडी सबसे पहले, सबसे पहले तो ऐसे भामा या जो हमारे भरत मुनि है उनको देखते हैं, लेकिन वो यहाँ पर विकल्प में नहीं है, तो दंडी उसके बाद तीसरे नंबर पे आ जाते हैं, ठीक है ना। तो दंडी आएंगे, उसके बाद आनंदवर्धन, फिर कुंतक, फिर रुय्यक। तो जो दंडी का समय कब था, सातवीं शताब्दी, और आनंदवर्धन नौवीं में हुए, कुंतक दसवीं में, और रुय्यक का समय क्या था, बारहवीं शताब्दी का, जो पूर्वार्ध में थे रुय्यक, ठीक है। तो इसके अनुसार देखिए बहुत साधारण सा प्रश्न पूछा है, बिल्कुल डीप जाके नहीं पूछा है, सिर्फ इनके जन्म काल हमें याद होने चाहिए थे। तो यही मैं पहले भी बता रहा था आपको कि आपने बिल्कुल एक स्मार्टनेस के साथ काम करना है कि जो जो इनकी रचनाएं हैं या उनको याद कर लेना है या इनके जन्म काल को ही याद कर लेना है। तो अगर आप सरस्वती पांडे की पुस्तक में देखेंगे तो वहाँ पर जैसे ही आप भारतीय काव्यशास्त्र या काव्यशास्त्र के नाम से जो चैप्टर है उसमें दिया हुआ, तो सबसे पहले इनका जो है इनको क्रम वाइज ही एक तरीके से दिया है, इनके जीवन काल के आधार पर इनको रखा गया है, थोड़ा थोड़ा इनका परिचय दिया गया है सबका कि ये कहाँ के हैं, कब इनका समय हुआ है। तो आप वहाँ से जाकर भी इन चीज़ों को देख सकते हैं, जो जितने भी आचार्य हैं उनके बारे में। क्लियर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित ग्रंथों का सही कालक्रम क्या है। तो देखिए ये जो ग्रंथ हैं ये कौन से हैं, ये है पाश्चात्य काव्यशास्त्र से, तो हर एक यूनिट से पूछा जा रहा है। देखिए aesthetic, Literaria, Biographia, the sacred wood and poetics. तो देखिए इसमें जो सही विकल्प नंबर दो होना था वो क्या होना था, बिल्कुल सही होगा। क्यों? क्योंकि पोएटिक्स सबसे पहले आ गया तीन सौ के आसपास, उसके बाद लिटरेरिया बायोग्राफिया, तो ये किसने लिखा है, कॉलरिज ने लिखा है, ठीक है। तो ये कब लिखा उन्होंने, देखिए ये लिखा 1817 में, जबकि एस्थेटिक 1902 में, ठीक है। और आखिर में आएगा द सेक्रेड वुड, ये लिखा है 1920 में, टी एस इलियट का ये है, ठीक है, क्लियर है। तो विकल्प नंबर कौन सा, दूसरा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, जन्मकाल के अनुसार निम्नलिखित रचनाकारों का सही अनुक्रम क्या है। तो देखिए फिर से जन्मकाल पूछा गया है, केशव, बिहारी, मतीराम या फिर घनानंद। तो इसमें से हमने देखना है कि कौन सा सही है। तो देखिए सबसे पहले कौन है, केशव। ये हमने पहले भी देख लिया कि 1555 में आए, बिहारी पंद्रह सौ पचानवे में, जबकि मतीराम जो है वो 1617 में और घनानंद सोलह सौ नवासी में, 89, ठीक है ना। तो सही उत्तर क्या होगा इसमें, विकल्प नंबर एक ही सही होगा। तो देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहीं से केशव, बिहारी इन दोनों को ही पूछा जा रहा है, ठीक है। मतीराम, घनानंद तो ये दोनों क्या है, प्रमुख हैं, है ना, रीतिकाल में, तो उनको ही याद रखना है। ज़्यादा बिल्कुल ऐसे कवियों के बारे में नहीं पढ़ना है जिनको कभी पूछा ही ना गया हो। तो इसलिए कहते हैं कि जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं उनको एक बार चेक कर लेना कि कौन से कैसे पूछे जा रहे हैं। क्लियर है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं कि जन्मकाल के अनुसार निम्नलिखित रचनाकारों का सही अनुक्रम। तो देखिए फिर से रचनाकार हैं जायसी, सूर, तुलसी या फिर रहीम। तो मैंने पहले भी अपनी वीडियो में कहा था कि जायसी, सूर, तुलसी ये बहुत महत्वपूर्ण है, इनके बारे में पूछा ही जाता है। जन्मकाल हो, चाहे इनके बारे में प्रमुख कथन हो या फिर इनकी जो रचनाएं हो उनके बारे में पूछा जा सकता है, उनकी भाषा के बारे में पूछा जा सकता है क्या है। तो इस तरीके से भी इनको याद रखना है। तो यहाँ पर तो सिंपल इनका जन्मकाल के अनुसार ही पूछा गया है। तो सबसे पहले आएगा सूरदास। देखिए सूरदास का जन्म कब हुआ था, चौदह सौ अठहत्तर में, जबकि जायसी चौदह सौ बयानवे और तुलसीदास पंद्रह सौ बत्तीस। फिर आएगा रहीम, तो रहीम का जन्म कब हुआ है देखिए ये हुआ है पंद्रह सौ तिरपन में। क्लियर है। तो विकल्प नंबर तीन इसका सही उत्तर होगा। अगला है प्रकाशन दृष्टि से सुरेंद्र वर्मा के नाटक। अब नाटक से देखिए सुरेंद्र वर्मा के द्रौपदी, रति का कंगन, आठवां सर्ग, शकुंतला की अंगूठी। तो देखिए इनमें से सही विकल्प आपने छांटना है। तो विकल्प नंबर तीन देखिए, द्रौपदी लिखा इन्होंने उन्नीस सौ बहत्तर में, जबकि आठवां सर्ग उन्नीस सौ छिहत्तर में था और शकुंतला की अंगूठी उन्नीस सौ नब्बे में, रति का कंगन दो हज़ार दस में। क्लियर है। तो ये देखिए द्रौपदी कब लिखा गया था, फिर से बोलता हूँ मैं एक बार से, उन्नीस सौ बहत्तर, आठवां सर्ग उन्नीस सौ छिहत्तर, शकुंतला की अंगूठी उन्नीस सौ नब्बे, जबकि जो रति का कंगन है वो दो हज़ार दस में इन्होंने लिखा है। तो देखिए सुरेंद्र वर्मा के ये नाटक हैं, है ना, यहाँ से हमें इस चीज़ की भी जानकारी हो गई। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित उपन्यासों का प्रकाशन की दृष्टि से सही अनुक्रम। अब उपन्यास है फिर से मानस का हंस, टेराकोटा, भूले बिसरे चित्र या फिर गरम राख। तो इनमें देखिए सबसे पहले क्या आएगा, गरम राख आएगा, है ना। गरम राख किसका है, उपेंद्र नाथ अश्क का, ठीक है। तो ये कब लिखा उन्होंने? उन्नीस सौ सत्तावन में, जबकि भूले बिसरे चित्र भगवती चरण वर्मा का है, ये लिखा उन्होंने उन्नीस सौ उनसठ में। टेराकोटा लक्ष्मीकांत वर्मा का है, ये उन्नीस सौ इकहत्तर में, जबकि मानस का हंस तो ये कब लिखा गया था? अमृतलाल नागर के द्वारा उन्नीस सौ बहत्तर में, ठीक है। तो ये आपको मैंने रचनाकारों के नाम भी बता दिए, प्रकाशन वर्ष भी इसका बता दिया। विकल्प नंबर तीन सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न देख लीजिए, प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित संस्मरण कृतियों का सही अनुक्रम क्या है? स्मृतिकर्ण, लीक अलीक, वन तुलसी की गंध, हम हशमत। तो देखिए अब जो संस्मरण विधा है उससे पूछा गया है, तो सबसे पहले आएगा इसमें कौन सा? स्मृतिकर्ण 1959 में, ठीक है, गोविंद मिश्र का है ये, ठीक है। हम हशमत किसकी है? कृष्णा सोबती का 1977 में लिखा गया है, ठीक है। सॉरी, स्मृतिकर्ण गोविंद मिश्र का नहीं, गोविंद दास का होगा, है ना। तो हम हशमत किसका है? कृष्णा सोबती का है। ये कब लिखा उन्होंने? 1977 में। लीक अलीक तो ये 1980 में है, और वन तुलसी की गंध उन्नीस सौ चौरासी में। क्लियर है? तो विकल्प नंबर चार इसका क्या होगा? बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है देखिए, रचनाकाल की दृष्टि से निम्नलिखित रचनाओं का सही अनुक्रम। तो देखिए यहाँ पर अब जो साहित्य शास्त्र या भारतीय काव्य शास्त्र से पूछा गया है उसमें जो उनकी रचनाएं हैं, है ना, प्रमुख प्रमुख। देखिए सबसे पहले काव्यालंकार, नाट्यशास्त्र, ध्वन्यालोक और साहित्य दर्पण। तो देखिए ये भी महत्वपूर्ण है, है ना। तो काव्यालंकार भामह का है, नाट्यशास्त्र भरतमुनि का, ध्वन्यालोक आनंदवर्धन और साहित्य दर्पण किसकी रचना है? ये है विश्वनाथ की, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले कौन आएगा? नाट्यशास्त्र ही आएगा। तो विकल्प नंबर तीन और चार में से ही हो सकता है एक उत्तर, है ना। नाट्यशास्त्र भरतमुनि का है, तो भरतमुनि दूसरी या तीसरी शताब्दी के आसपास थे। उसके बाद देखिए काव्यालंकार, तो काव्यालंकार भामह का है, तो भामह कहाँ थे? छठवीं शताब्दी के आसपास थे, ठीक है। तो दूसरे नंबर पर क्या होगा? काव्यालंकार। फिर आएगा ध्वन्यालोक जो आनंदवर्धन का है, ठीक है। उसके बाद आएगा साहित्य दर्पण जो विश्वनाथ थे, चौदहवीं शताब्दी के आसपास थे, है ना। तो विकल्प नंबर चार इसका क्या है? सही उत्तर होगा। क्लियर है? अगला प्रश्न हम देख लेते हैं कि प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित कहानियों का सही अनुक्रम क्या है। तो देखिए एक बार फिर से अब क्या पूछा गया है, कहानियों से पूछा गया है कि इन कहानियों का सही अनुक्रम क्या है। तो इसमें देखिए परिंदे, राजा निर्बंसिया, उसने कहा था एक टोकरी भर मिट्टी। तो देखिए एक टोकरी भर मिट्टी 1901 में लिखा गया। उसने कहा था, पहले भी हमने कर लिया 1915 में। राजा निर्बंसिया कमलेश्वर की, ठीक है, ये उन्नीस सौ सत्तावन में। एंड फिर आपका आता है परिंदे 1960 में। क्लियर है? तो विकल्प नंबर चार इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। क्या होगा इसका विकल्प नंबर चार। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं कि अगला क्या है। अगला प्रश्न देखिए, सूफी रचनाओं का सही अनुक्रम क्या है। तो अब जो सूफी रचनाएं हैं उनके बारे में पूछा गया है। चंदायन, मृगावती, चित्रावली, अनुराग बांसुरी। तो विकल्प नंबर चार देखिए इसका, क्योंकि चंदायन सबसे पहले ही लिखी गई है तेरह सौ उन्यासी में, ठीक है। उसके बाद मृगावती आएगा, मृगावती पंद्रह सौ एक में, ठीक है, कुतुबन की जो रचना है ये। उसके बाद चित्रावली देखिए उस्मान की है सोलह सौ तेरह में, जबकि अनुराग बांसुरी किसकी है, ये नूर मोहम्मद की है, सत्रह सौ चौंसठ में इसको लिखा गया है। क्लियर है। तो चंदायन मुल्ला दाऊद की रचना है। विकल्प नंबर चार क्या होगा इसका सही उत्तर होगा। तो ये वाली भी बहुत बार पूछी गई है परीक्षा में, तो इसको भी देख लेना आपने एक बार, जितनी भी जो हमारी सूफी रचनाएं हैं उनको देखना है। कामायनी के सर्गों का सही अनुक्रम क्या है? तो देखिए कामायनी के सर्गों को भी पूछा जा सकता है, चिंता, आशा, काम या फिर श्रद्धा। तो सबसे पहली जो सर्ग है, पहला जो सर्ग है देखिए वो कौन सा था, चिंता ही था। तो विकल्प नंबर एक, तीन और चार में तो चिंता ही दिया गया है, तो यहाँ पर दोबारा कंफ्यूजन है, ठीक है। फिर उसके बाद कहते हैं कि आशा, तो आशा ए में भी है और सी में भी है, मतलब एक में भी है और तीन में भी है। तो देखिए उसके बाद है श्रद्धा या काम। तो इसको याद करने की एक ट्रिक है दोस्तों, वो वाली ट्रिक मैं आपको अभी सिर्फ मैं ऑडियो के ज़रिए ही आपको सुना पाऊंगा, क्योंकि आज स्लाइड में उसके लिए नहीं बना पाया हूँ। तो चलिए मैं बताता हूँ आपको कि इसको याद कैसे करना है। इसको याद करने की एक सिंपल सी ट्रिक है, बिना चिंता के आशा ने श्रद्धा से किया काम, वासना को आई लज्जा, कर्म को हुई ईर्ष्या, ईड़ा को आया स्वप्न, संघर्ष और निर्वेद का, दर्शन को रहस्य में आया आनंद। तो देखिए सबसे पहले क्या है, चिंता है, और आखिरी जो सर्ग है वो क्या है, आनंद है। तो आपने इसको इस तरीके से याद रखना है। क्लियर है। तो विकल्प नंबर सी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। अगला हम देख लेते हैं प्रश्न कि आत्मकथाओं का प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से सही अनुक्रम है। देखिए अब आत्मकथा से प्रश्न पूछा गया है, एक कहानी यह भी क्या भूलूं क्या याद करूं, मुर्दैया आप हुदरी। तो देखिए इसमें जो सही विकल्प होगा विकल्प नंबर दो देखिए, क्या भूलूं क्या याद करूं, ये लिखा था उन्नीस सौ उनहत्तर में, ठीक है। और उसके बाद एक कहानी यह भी है ना, मन्नू भंडारी का, तो ये उन्होंने लिखा दो हज़ार सात में, जबकि मुर्धैया तुलसीराम की आत्मकथा है, ठीक है, ये कब लिखी दो हज़ार दस में, जबकि आत, आप हुदरी जो है देखिए ये रमणिका गुप्ता का, इनकी जो आत्मकथा का दूसरा भाग है। तो पहला भाग है इनका हादसे, और उसी का जो अगला भाग है वो देखिए वो है आप हुदरी, ये लिखा दो हज़ार पंद्रह में। तो क्या भूलूं क्या याद करूं, हरिवंश राय बच्चन की, ठीक है, तो उन्नीस सौ उनहत्तर में है ये। तो विकल्प नंबर दो इसका क्या होगा, बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं कि क्या है, नंद दुलारे वाजपेयी की आलोचनात्मक कृतियों का सही अनुक्रम। तो देखिए अब आलोचना से भी पूछा गया है ना, हर एक विधा से प्रश्न पूछे गए हैं कि नंद दुलारे वाजपेयी तो ये कैसे हैं, सौष्ठववादी आलोचक माने जाते हैं, है ना। नई कविता है, जयशंकर प्रसाद है, कवि निराला, फिर या फिर आधुनिक साहित्य। तो देखिए ये वाला प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है इनका।
आलोचना से पूछा गया है। तो देखिए जयशंकर प्रसाद इन्होंने इस इन रचनाओं में सबसे पहले लिखा है 1940 में, ठीक है, जबकि 1950 में इन्होंने लिखा आधुनिक साहित्य। तो विकल्प नंबर तीन क्या है इसका सही होगा। कवि निराला क्या है 1965 में लिखा, जबकि नई कविता इन्होंने 1976 में लिखा है। तो विकल्प नंबर तीन क्या होगा, सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, कुबेरनाथ राय के निबंध संग्रहों का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही क्रम है। तो देखिए कुबेरनाथ राय, विद्यानिवास मिश्र, ये कुछ एक ऐसे जो निबंधकार हैं जिनके निबंध के बारे में हमेशा पूछा जाता है, तो इनको तो जरूर ही पढ़ के जाना है। क्लियर है। कामधेनु, मराल, आगम की नाव या फिर गंध मादन। तो ये वाला प्रश्न देखिए बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। कामधेनु, मराल, आगम की नाव या फिर उसके बाद है गंधमादन। तो सही जो उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर दो, गंधमादन इन्होंने लिखा उन्नीस सौ उन्नीस सौ बहत्तर में, जबकि जो कामधेनु था वो लिखा 1980 में, मराल उन्नीस सौ तिरानवे और आगम की नाव 2002 में। तो ये कुबेरनाथ राय के निबंध संग्रहों का सही प्रकाशन वर्ष है। क्लियर है। तो विकल्प नंबर दो इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रकाशन वर्ष के अनुसार जीवनी परख, यहाँ परख हो गया है तो इसको क करना है आपने, ठीक है। परख ग्रंथों का सही अनुक्रम, तो जीवनी परख पूछे गए हैं अब ग्रंथ। तो इसमें देखिए व्योमकेश दरवेश, कलम का मजदूर, कलम का सिपाही या फिर आवारा मसीहा। तो देखिए सबसे पहले इन रचनाओं में सबसे पहले कौन सा आएगा, कलम का सिपाही, तो जो अमृत राय ने लिखा था, ठीक है। तो कलम का सिपाही कब लिखा था उन्होंने, ये लिखा अमृत राय ने उन्नीस सौ बासठ में, जबकि जो मदन गोपाल थे उन्होंने कलम का मजदूर लिखी उन्नीस सौ चौंसठ में, दो साल बाद। विष्णु प्रभाकर आवारा मसीहा, ये तो हम सब जानते हैं कि उन्नीस सौ चौहत्तर में लिखा है, ठीक है, विष्णु प्रभाकर का। और व्योमकेश दरवेश विश्वनाथ त्रिपाठी का है ये, और ये लिखी 2010 में। क्लियर है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं कि अंधा युग नाटक के अंक शीर्षकों का सही अनुक्रम क्या है। तो देखिए अंधा युग नाटक बहुत महत्वपूर्ण नाटक है, ये भी, इससे भी प्रश्न पूछे जाते हैं। देखिए नाटकों के क्रम पूछा गया है कि सही जो शीर्षक हैं उसका सही अनुक्रम क्या है, है ना, अंक जो हैं उनका सही, अंधा युग नाटक के अंक शीर्षकों का सही अनुक्रम इसमें पूछा गया है। कौरव नगरी, पशु का उदय, गांधारी का शाप, अश्वत्थामा का अर्धसत्य। तो देखिए इसका जो सही उत्तर है, सही जो इनके अंक शीर्षकों का अनुक्रम है वो है विकल्प नंबर तीन। देखिए कौरव नगरी, पशु का उदय, अश्वत्थामा का अर्धसत्य और गांधारी का शाप। तो ये क्या है, सही होंगे। क्लियर है। तो ये थे दोस्तों आज के 25 प्रश्न। आई होप आप लोगों ने इन 25 प्रश्नों को अच्छे से समझा होगा, या इनके जो प्रकाशन वर्ष हैं उनके बारे में हमने देखा, या जो रचनाएं थी उनके रचनाकारों के बारे में हमने देखा कि किसने कौन सी रचना रची है। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसको प्लीज़ लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।